नमस्कार दोस्तों, हरे कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब लोग? शरद पूर्णिमा का बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज के वीडियो में हम देखेंगे कि शरद पूर्णिमा का पूजा घर पर हम किस प्रकार से करेंगे। तो देखिए, शरद पूर्णिमा का पूजा हमें कब करनी है, सामग्री क्या क्या चाहिए होगा, कौन से भगवान का पूजन है, इन सभी वीडियो ऑलरेडी चैनल पर आ चुके हैं, तो आप प्लीज़ उनको एक बार चेक कर लीजिए। सबसे पहले हम चौकी को अच्छी तरह से सजा लेंगे। लाल, पीला या सफ़ेद कपड़ा बिछाएंगे और चौकी जैसे हर पूजा में हम सजाते हैं उसी तरह से हम चौकी सजाते हैं। इसके बाद देखिए, भगवान गणेश जी के हम सबसे पहले स्नान करवाएंगे और चावल का आसन लगा के उनको विराजमान करेंगे। कोई भी पूजा में सबसे पहले गणेश जी की स्थापना होती है। इसके बाद हम यहाँ पे एक आसन लगा देंगे और आप चाहे तो अष्टदल कमल बना सकते हैं, आप चाहे तो चावल का एक ढेरी लगा के उसके ऊपर भी कलश स्थापना कर सकते हैं। कलश स्थापना का वीडियो कई बार मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है, तो मैंने यहाँ पे कलश तैयार करके रखा है और कलश, दीप कलश का मैंने यहाँ पे स्थापना करी हूँ। एक ही दिन के लिए जब कोई कलश स्थापना होती है तो आप दीप कलश का स्थापना कर सकते हैं। यहाँ नारियल के जगह पे एक दिया प्रज्वलित किया जाता है, घी का या तिल का तेल का, और दीप कलश की स्थापना होती है। बाकी कलश स्थापना का जो नॉर्मल नियम होता है वही सभी चीज़ें डाला जाता है। लक्ष्मी प्राप्ति के लिए इस दिन विशेष रूप से कलश स्थापना होती है, तो आप सोने का कोई एक सामान जल में जरूर डालें, यानी कि कलश में जरूर डालें। इसके बाद कलश को हम टीका कर लेंगे। भगवान इंद्रदेव की स्वरूप मानकर, भगवान वरुण देव की स्वरूप मानकर इस कलश की पूजन की जाती है। सभी देवी देवताओं को इसी कलश में आह्वान किया जाता है। कलश स्थापना ऑप्शनल है, अगर आपके यहाँ पे नहीं होती है तो कोई बात नहीं, आप इस पार्ट को स्किप कर सकते हैं। इसके बाद देखिए, भगवान विष्णु जी, माता लक्ष्मी की विशेष पूजन इस दिन किया जाता है। कहते हैं कि जो लोग रात्रि जागरण करते हैं, इस पूर्णिमा का एक और नाम है कोजागरी पूर्णिमा। इसका मतलब कौन जाग रहा है। जो भी इस दिन जाके माता लक्ष्मी जी, भगवान विष्णु जी, कुबेर देवता का पूजन करते हैं उनको कुबेर धन की प्राप्ति होती है। कहते हैं कि भगवान विष्णु जी ने कहा कि जब कोई मेरे इस कार्तिक महीने में और जब मेरे पूजा अर्चना करेंगे, आज के दिन से कार्तिक स्नान भी शुरू हो गया है, अगर आप लोगों को पता है तो देखिए काफ़ी सारे वीडियोस डाले हैं, वो सारे, सारे चेक कर लीजिए, बहुत अपडेट्स मिलेंगे आपको। तो आज के दिन जो भगवान विष्णु जी माता लक्ष्मी की पूजन करते हैं ना, उनके यहाँ पे कुबेर की धन की प्राप्ति होती है। धन प्राप्ति के लिए बहुत अच्छा होता है। आज के दिन भगवान कुबेर जी की भी पूजन होती है और देखिए भगवान विष्णु जी माता लक्ष्मी के साथ साथ हमने कुबेर भगवान का भी पूजन कर लिया। मेरे कुबेर जी का जो मूर्ति है इसमें माता लक्ष्मी भी बनी हुई है, तो आप चाहे तो कुबेर लक्ष्मी जी की पूजन के लिए इस तरह का विग्रह का पूजन कर सकते हैं। सभी का स्नान आदि कर लिया है। इसके बाद जो है ना, आज विशेष पूजन जो होती है चंद्रमा का होते हैं। चंद्रमा का पूजन हम साधारणतः शाम को करते हैं, जब चंद्रोदय हो जाते हैं उनको अर्घ देते हैं। लेकिन अभी जो है ना इस बार थोड़ा सा अलग है क्योंकि ग्रहण लग जा रहा है और सूतक काल शुरू हो जा रहा है शाम के 4 बजे से, इसीलिए पूजन का पद्धति भी थोड़ा बहुत चेंजेस हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने एक आसन लगाया, आसन के ऊपर गोल चंद्रमा चावल से बनाया।
ठीक है, चावल से हमें इस तरह से पूर्णिमा का चांद यानी कि गोल चांद बनानी है। और एक सिक्का आप ले लीजिए चांदी का, या चांदी का कोई प्लेट भी ले सकते हैं। उसके ऊपर यहाँ पे चांदी का प्लेट इस तरह से सिक्का हमने रख दिया है। ये हमारा चंद्रमा का प्रतीक है। तो इन भगवान का जो है ना पूजन आज के दिन किया जाता है। इसके बाद हम चंदन घोल लेंगे। चंदन शीतल होता है, सफ़ेद होता है और सुगंधी होता है। चंद्रमा को भगवान विष्णु जी को बहुत प्रिय है, तो चंदन हमें सभी देवताओं को लगाना चाहिए। तो देखिए चंदन घोलने के बाद हम भगवान श्री विष्णु जी को लगा देंगे। ओम भगवान विष्णु जी नमो नमः, श्री विष्णु नमो नमः, श्री विष्णु नमो नमः। इस तरह से हम कुबेर देवता को लगा देंगे, भगवान गणेश जी को लगा देंगे और चंद्रमा को भी हम चंदन लगा देंगे। माता लक्ष्मी को हम सिंदूर लगाएंगे। तो जो भी आपके पास सिंदूर है या रोली है, रोली सिंदूर से माता लक्ष्मी की टीका कर दीजिए। गणेश जी को आप रोली और हल्दी भी चढ़ा सकते हैं। गणेश जी को रोली और हल्दी चढ़ते हैं, ठीक है। तो इसी तरह से सभी भगवान को आप टीका कर दें, आपकी परंपरा के हिसाब से आप टीका कर दीजिए। इसके बाद हम सभी भगवान को कलावा स्वरूप वस्त्र अर्पण करेंगे। अगर आप वस्त्र पहनाते हैं तो वस्त्र पहना दीजिए, सुंदर श्रृंगार कर दीजिए, और नहीं तो कलावा स्वरूप वस्त्र भी अर्पण कर सकते हैं, ठीक है। तो कलावा का एक धागा ले लीजिए और सभी को वस्त्रम समर्पयामि, ओम महालक्ष्मी वस्त्रम समर्पयामि, इस तरह से वस्त्र समर्पण सभी को कर देंगे। चंद्र भगवान को भी हम वस्त्र समर्पण करेंगे। इसके बाद देखिए हम जनेऊ अर्पण करेंगे। तो भगवान विष्णु जी को सफ़ेद जनेऊ चढ़ता है, तो हम भगवान विष्णु जी को सफ़ेद जनेऊ चढ़ाएंगे। भगवान विष्णु जी के गणेश जी को चढ़ता है पीला जनेऊ, तो गणेश जी को भगवान विष्णु जी के पीला जनेऊ भी आप पहना सकते हैं, क्योंकि पीला रंग उनको बहुत प्रिय है। तो जनेऊ में थोड़ा सा हल्दी लगाकर भी भगवान विष्णु जी को चढ़ा सकते हैं। तो आप सफ़ेद या पीला कोई भी जनेऊ चढ़ा सकते हैं भगवान विष्णु जी को। गणेश जी को पीला चढ़ते हैं। इसके बाद देखिए सभी भगवान को हम जनेऊ अर्पण करेंगे। इसके बाद हम सभी भगवान को फूल अर्पण करेंगे। पंचोपचार पूजा में 5 प्रकार का उपचार से भगवान की पूजन की जाती है, जिसमें सबसे पहले हम सुगंधी अर्पण करते हैं, पुष्प अर्पण करते हैं, धूप दीप तथा नैवेद्य अर्पण करते हैं। तो सभी भगवान को पुष्प अर्पण करेंगे। भगवान विष्णु जी को तुलसी पत्ते, तुलसी की मंजरी अति प्रिय होते हैं, तो तुलसी पत्ते या तुलसी की मंजरी जरूर अर्पण करें। इसके बाद देखिए सुगंधी समर्पयामि, ओम सुगंधिम समर्पयामि, थोड़ा सा चंदन लगा के फूलों में हम सुगंध समर्पण करेंगे। और इसके बाद हम धूप दिखा देंगे। तो जो भी धूप आप यूज़ करते हो धूप दिखा दीजिए। पहले एक एक भगवान को एक एक करके धीरे धीरे दिखाए, जैसे ओम गणेशाय नमो, ओम विष्णु भगवान नमो नमो, माता लक्ष्मी नमो नमो, कुबेर देवताय नमो नमो, ओम चंद्र देवताय नमो नमः। इसी तरह से सभी का नाम लेते हुए एक एक करके, मैं वीडियो में आपको जल्दी दिखा रही हूँ, लेकिन इतना जल्दी नहीं, आराम से आप सभी का नाम लेते हुए धीरे धीरे धूप दिखाइए और धीरे धीरे दीप दिखाइए। इसके बाद एक कॉटन में हम थोड़ा सा इसमें इत्र लगा लेंगे। आप चाहे तो इत्र से भगवान के विग्रह को मालिश कर सकते हैं। मैंने कई सारे वीडियोस में भगवान के विग्रह को इत्र से कैसे मालिश किया जाता है दिखाया हुआ है। और इस नहीं, अगर ऐसा नहीं किया आपने तो कोई बात नहीं, आप इस तरह से थोड़ा सा इत्र लेके एक कॉटन में सभी को अर्पण करेंगे, इसीलिए सभी को दिखाते हुए इत्र भी समर्पण करेंगे। इसके बाद थोड़ा सा गुलाल हम अर्पण करेंगे। हे भगवान, जितना हो सके हम उसी हिसाब से पूजन कर रहे हैं। आप सभी का आशीर्वाद की आकांक्षा रखती हूँ या रखता हूँ। हमारे घर में सभी का आप सुख संपत्ति, कोई भी चीज़ की कभी कमी ना हो, स्वास्थ्य हमेशा अच्छा हो, मन की शांति रहे, आपके चरणों में हमेशा मन रहे। बस इसी तरह से कल्पना करते हुए घर में किसी का रोग शोक दुख ना हो, अपमृत्यु का भय ना रहे घर पर, यही सारे सभी से प्रार्थना करते हुए आज की पूजन कर रही हूँ। इसके बाद देखिए आप जो भी दूध का भोग लगा सकते हैं, सफ़ेद चीज़ों का भोग लगाया जाता है, मीठा चीज़ों का भोग लगाया जाता है, तो आप दूध का भोग लगा सकते हैं, सब दूध से बना हुआ कोई मिठाई का भोग लगा सकते हैं और अपने अपने कुल परंपरा के हिसाब से आपके यहाँ पे जो भी बनता है उस चीज़ का भोग लगा सकते हैं। केला या फल का भोग भी जरूर लगाए, जल भगवान को चढ़ाए और इसके बाद 3 बार जल घुमा के इस तरह से आचमनी कर दे। तो देखिए इसी तरह से बहुत ही सरल उपाय से हम पूजा करेंगे। और हाँ, अभी एक क्वेश्चन आता है कि हमारे पास मूर्तियाँ नहीं हैं, हम कैसे पूजा करेंगे। तो आप सभी विग्रह के बदले में आप चाहे तो सुपारी रखकर पूजा कर सकते हैं, यानी कि आप 4 सुपारी चारों भगवान के लिए और चंद्र भगवान के लिए एक चांदी की कॉइन, और वो भी अगर नहीं है तो एक सुपारी रखकर आप पूजा कर सकते हैं। इसके बाद देखिए कपूर के हम आरती कर देंगे। ओम गांग गणेशाय नमो, ओम श्री विष्णु नमो नमः, ओम गांग लक्ष्मी नमो नमः, ओम कुबेर देवताय नमो नमः, ओम चंद्र देवताय नमो नमः। अगर कोई भी मंत्र नहीं आता है तो सिर्फ इतना भी बोल के अगर पूजा कर लोगे तभी भी है, और अगर मंत्र आता है तो बहुत अच्छा है। तो देखिए इस तरह से बहुत ही सरल उपाय से हम जो है ना पूजा करेंगे। और आज के दिन 4 बजे के बाद ग्रहण लग जाएगा। ग्रहण से पहले हमें चौकी वगैरह नहीं उठानी है, ग्रहण के सामान हमें कोई भी सामान नहीं छूना है। तो ये जो सारे सामान है, जो भोग प्रसाद, ये हम उठा लेंगे, बाकी सभी चीज़ें यहीं पे रहेगा। माता लक्ष्मी को आज एक पान अर्पण जरूर किया जाता है। पान में आप एक सुपारी, लौंग, इलायची रखिए। अगर आपके पास बतासा है तो बतासा भी ज़रूर रखिए। मैंने यहाँ पे रखना भूल गई, लेकिन आप एक बतासा यानी कि मीठा ज़रूर रखिए। तो ये सारे पान अर्पण करने के बाद फिर से एक बार हम आचमन कर देंगे और जो हमने आरती किया था आरती को थोड़ा शांत कर लेंगे। तो देखिए इसी तरह से हमने ना माता लक्ष्मी की जो पान अर्पण करते हैं, इसमें पति पत्नी का रिश्ता अच्छा रहता है, मिठास रहता है और घर में सुख संपत्ति की कभी कमी नहीं होती है। तो इसी तरह से हमें पूजन करनी है। इसके बाद देखिए अगर आपके पास कमल गट्टे की माला है तो उनकी पूजन कर सकते हैं। स्फटिक की माला है, ये स्फटिक की माला है वाइट वाला, तो इनकी पूजन भी कर सकते हैं। तो माला जप करना बहुत अच्छा रहता है। ग्रहण का समय कोई भी मंत्र सिद्ध कर सकते हैं। ग्रहण के समय कोई भी मंत्र बहुत जल्दी सिद्ध होते हैं। तो आप कोई भी मंत्र, माता लक्ष्मी की कोई भी महामंत्र, छोटी सी मंत्र, कोई भी मंत्र सिद्ध करना चाहते हैं तो इस समय ग्रहण के समय, सूतक काल के समय आप मंत्र सिद्ध कर सकते हैं। पूजा नहीं होती है लेकिन आप मंत्र सिद्ध कर सकते हैं। मन ही मन कोई मंत्र को बार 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 बोलते रहिए, बोलते रहिए, तो और धीरे धीरे वो मंत्र को सिद्ध कर सकते हैं आप। तो देखिए इसी तरह से हमने ना शरद पूर्णिमा का पूजन आपको दिखाया। I hope आज का वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा और अगर कुछ भी पसंद आए तो प्लीज़ आगे चल के ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी लोगों को हैप्पी शरद पूर्णिमा। बहुत बहुत अच्छे कटे आप लोगों की शरद पूर्णिमा। बाय बाय दोस्तों, टेक केयर।